यूदू. inhale बुटका को स्वागत करते हैं आज में आप सभी के लिए ब्रत मि खाले वाले साबू दाना और म खाले की खीर की रेस्पी आसे ब्राइब खाने होता है और आप इसका टेक्ट्टर की तेस्ट्ट्र के खीर बनती है वास्ट ही तो लाइक करें शेर करें यादा ज़्यादा और मेरे पहले प्राइब लिए तो सब्सक्राइब बरना फिर्फिल न भूलें एक मखाना है इसको आइसे ही ब्राइब रोस्ट पार लेना है सब तक जब तक यह करच न होचाएं कि अब इसमें डालेंगे यह को पैम पे अच्छे से एक बार हिला लेंगे इस तरीके से देखिए वन कप से थोड़ा सा कम है इतना ही साबुदाना हमें लेना है कि इसे चार मिंट हमें से भूनना है कि अब दू बुनने के बाद यह देखिएगा थोड़ा सा सर ट्रांस्पेरन्ट हो गया है पहले किस तरीके से था अभी यह देखिए थोड़ा सा ट्रांस्पेरन्ट हो राए इसा कलोई यह स्थे अज़ाना प्रण़स फृद्स कोचिसा को प्राइब गडिया यह सब Guide डिया छिसे में living आपके काये हैं मुझे बहुत ज़्यादा उन्कों नहीं Rig करना था हम इनको इनको इस तरब प्रेक्च कर लेती हु on a back side है अग्चなので यह कि इस तरब मप्कर से में इसको क्रस्ट कर लिया है कुछ खड़े भी हैं इस तरह से कुछ इस तरह से हो गए हैं तो बैस हमें इतना ही करना ज्यादा नहीं प्रस मखाने को बीजियों डाल देंगे इसमें एड़ करा देंगे आधा लीटर जूद तो मैं यहां पर फुल क्रीम बूर यूज़ कर रहे हूं अब इसे हमें इसी के साथ में पकार लिना है मखाने हमने डालें उसके विए से दूथ का जो टेक्च्चर आएगा बहुत अच्छा लगेगा खाने में और बस अभी देखिए सिर्फ हमें यहां पर मखाने तर्थ वए दिख रहे हैं आप देख सकते होंगे लेकिन जैसे जैस इसे हमें तीन से चार मिंट पकाना है मीडियम फ्लेम पर हमें इसकी मलाई को इस तैसे से स्क्रेच करते होगे बीच मिक्स कर देना है तो इसे क्या है यह विल्कुल जैसे रबड़ी होती है ना लच्छे दार वैसी हमारी बन कर रड़ी होगी कि काफी ठीक हो गई है और यह हमारा साबुदाना फिर लगभभ पकाई है तो इसमें एक प्राइदेंगे कुछ केसर के थ्रेड दस बारा थ्रेड है केसर के यह पूरी तरीके से ओप्सिनल है अगर आपको डालना है डालिए हाफ स्पून इलाची पाउडर और अपने टेस्ट के कॉर्डिंग सुगर सुगर जब तक मेल्ट नहीं हो जाती तब तक हम इसे पकाना है आप देख सकते होंगे हमारा साबुदाना उपर से तैयादने लगा है जो साइट का है इसको कि हमें इस तरह से मिक्स कर देना है हां हमें इसी स्टेज पिदेग सकते हैं तोला सावी पतला है बर्ट ये जैसे जैसे थंडा होगा ना तु गाला होगा तो हमें इहां पर गैस्ता फ्लेम और स्कार देना है आप इसका टेक्चर देख सकते हैं कितना अच्छा है बहुत ही टेस्टी ही खीर बनती है फास्ट में आप इसको खाईए और फूरा दिन आपको ऐसा लगेगा अलब कि भूखा इसासी ने होगा बहुत ही टेस्टी हीर है अगर आपको पसंद आती है तो इसको लाइक करें शेयर करें फैमिली फ्रेंट में जादा जादा और मेरे सेम्ट पर पहली बाह रहा है तो सब्सक्राइब करना विल्कुल ना भूलें